कि यारे भीया बेनों मैं आज आपको बेदिक विदी से गुना करने की शौर्ट ट्रिक समझाना जा रहा हूं विदी है एक न्यूनेन पूर्वेंट द्वारा गुना इस विदी में एसी संक्याओं को गुना कर सकते हैं जिन में पीछे के अंकों है यानि की गुना में पीछे की संक्याओं होती है उनमें नोनों के अंकों हो एकजामपल विदी को सुत्र एक न्यूनेन पूर्वेंट द्वारा हल करते हैं जैसे की फर्स्ट एकजामपल विदी का नाम है एक न्यूनेन पूर्वेंट द्वारा गुना यानि पूरु की संक्याओं में से एक गटा कर बाद की संक्याओं में से माइनस करते हैं पूरु की संक्याओं अपने पास 54 है तो 54 में से एक माइनस करेंगे 54 में से एक माइनस करने के बाद 53 आता है जो 99 में से माइनस करेंगे 54 में से एक माइनस करने पर 53 आपलिक 99 में से 53 माइनस करेंगे तो अपने पास आएगा 46 अपने पास आंचर आएगा 5346 इसी प्रकार अन्ने एक जामपल है संक्याए 214 इंटू 909 में जैसा कि मैंने बताए आपको एक न्यू नेम पूर्वेन द्वारा गुना करना यानि कि पहले की संक्या में से एक गटा कर बाद की संक्या में से माइनस करते हैं पहले की संक्या अपने पास से 214 इंटू 114 में से एक घटाएंगे बचेगा 213 999 में से 213 माइनस करेंगे माइनस करने के बाद संक्या हैगी पहले तो 213 और अबलिक के बाद की संक्या हैगी 786 अपने पास है लोगा 213 786 इसी प्रकार अन्य ग्यांपल 4 7 इंटू 9 9 9 9 जैसा कि आपको विधी थे कि विधी का नाम है सुत्र एक न्यूनेन पूर्वेन द्वारा यानि पहले की संक्यांपल से एक माइनस करेंगे 47 माइनस वन माइनस करने पर बसता ही 46 इसको माइनस करेंगे 9999 में से अपने पास बचेगा 46 और इसको माइनस करेंगे 46 को तो अपने पास बचेगा 3, 5, 9, 9 तो 4, 6, 9, 9, 5, 3 ये आंसर आएगा ये तो हो गई पीछे की संख्या यदि आगे वाली से बढ़ी है तब की विधी लेकिन यदि बाद की संख्या आगे वाली से छोटी है तो इसे कैसे करेंगे इसके भी मैं आपको 3 या 4 एक्जामपल समझाता हूँ 2 या 3 एक्जामपल 4 73 इंटू 9 जैसे की पीछे की संख्या 9 है आगे की 73 है तो 9 ते 73 से छोटा है इसको कैसे करेंगे विधी का नाम है सुत्र एक न्यूनेन पूर्वेन यानि पहले की मेंसे एक घटा कर बाद की मेंसे उसे घटाते हैं तो पहले की संख्या है 73 इसमें से एक माइनस करेंगे एक माइनस करने की बाद बचेगा 72 72 को 9 मेंसे घटाएंगे तो 9 माइनस 72 लेकिन 9 मेंसे 72 घटेगा नहीं माइनस की संख्या आएगी इसलिए इसको हम कैसे लिखेंगे 73 में से एक गटाने पर बचेगा 72 और यहाँ पर अबलिक के बाद में है 9-72 इसको हम कैसे लिखेंगे नो को 70 आगे वाले 72 के साथ लिखेंगे तो 729 माइनस 72 729 में से जब 72 को गटाएंगे तो 657 प्राप्त होगा यह इसका आंसर होगा इसी प्रकार अन्य उधारण है 467 इंटू 99 यहाँ भी बाद की संख्या पहले वाली से छूटी है और बाद की संख्या में 9-9 अंकार हैं यहां भी वीदी वही कामे लेंगे सुत्र एक न्यूनेन पूर्वेट यानि पहले की संक्या में से एक गटा कर बाद की संक्या में से घटाते हैं तो देखिए, 466 में से एक घटाया, ओबलिक बाद की संख्या में से, 466 में से एक घटाने पर बचेगा, 466 वो बाद की संख्या में से घटाते हैं, चारसो च्यांचट ओबलिक 99 माइनस चारसो च्यांचट, अब यहां पर 99 को आगे वाली संख्या के साथ लिखेंगे, 46699 माइनस 466 माइनस करने पर 46233 रापत होगा, प्यारे बच्चों, मैंने आपको समझाई वी दिये, एक नियुने पूर्वेंड द्वारा गूणा करना, इसी प्रकार मैं आपको अब इसी प्रकार मैं आपको अब सामाने संख्या को विन कूलम संख्या में बदलना, दिखाता हैं, देखिए, सामाने संख्या को विन कूलम संख्या में केसे बदलेंगे, इसमें, इकाईक अंक को दस में से, से संख्यों को नो में से घटाते हैं, जैसे की, फर्ष्ट, नाइन, सिक्स, एट, सेवन, ये सामाने संख्या ही, इसको विन कूलम संख्या में केसे बदलेंगे, इकाईक अंक को दस में से घटाएंगे, तो इकाईक अंक साथ ही, साथ में से दस घटाएंगे, तो बचेगा तीन, लेकिन इसके उपर विन कूलम चिन, यानि की बार लगाएंगे, से संख्यों को नो में से घटाकर इन पे भी बार दगा देंगे, 8 को 9 में से गटाएंगे तो 1 के उपर 12 का चिल लगेगा ऐसे ही 6 में 9 में से 6 गटाएंगे तो यहाँ भी 3 के उपर लगेगा 9 में से 9 गटाएंगे तो 0 लेकिन सामाने संक्या को विनकूलम में बदलने के लिए जो सबसे 1st अंक आता है यानि 9 में से 9 गटाने पर 0 आया लेकिन इसके पहले कोई अंकनियो तो 0 लिपकर उस पर एक अधिक का चिल लगाते हैं तो 3 1 3 0 1 अधिक का मतलब 0 से 1 अधिक यानि कि 1 आएगा यह इस था आंसर होगा इसी प्रकार 6, 5, 7, 8 इसमें भी वही तरीका अपनाएंगे इकाए के अंक को 10 में से और 6 अंको को 9 में से गटा कर इकाए अंक 8 है 8 को 10 में से गटाएंगे 2 7 को 9 में से गटाएंगे 2 5 को 9 में से गटाएंगे 4 6 को 9 में से गटाएंगे 3 अब इसके पहले जीरो लिखकर इसके उपर एक अधिक चिन लगा देंगे इसका मतलब जीरो से एक अधिक एक तीन चार दो दो सब के उपर बाढ लगा देंगे इसी प्रकार अब मैं आपको विन कूलम को सामाने संख्या में बिन कूलम को सामाने संख्या में बदलना इसका पहला एक जामपल देखिए त्री टू वन यानि कि इसमें भी नियम वही काम आएगा इक आएक क्यंकों दस में से और से संकों को नौ में से गटाएंगे बिना बार वाले लास्ट के अंक में से एक नियून करेंगे जैसे कि देखो आप यहाँ पर वन के ओपर टू के ओपर बार चल लगा है तो यहाँ पर वन को तेन में से गटाएंगे तो यहाँ बचेगा नाइन दो को नो में से गटाएंगे यह बचेगा सेवन लेकिन तीन में बार नहीं लगा है इसलिए इसमें एक नियम का मिलेंगे इसमें सुत्र नौम चरत दशत ऐसा नियम का मिलेंगे इक आएक आंक दसमें से से संको को नो में से इक आएक आंक है दो दो को दसमें से गटाएंगे तो आठ बचेगा तीन को नो में से गटाएंगे तो छे बचेगा चार को नो में से गटाएंगे तो यहां पांच बचेगा लेकिन दो के नीचे एक नियूने इनका चिन लगा दे तो आठ शे पांच एक इस प्रकार से में कि सामाने संख्या को विनकूलम में और विनकूलम संख्या को सामाने संख्या में बगल सकते हैं झाल